आज का हमारा विषय है, क्या हम दिव्य मुक्त आत्माओं से संपर्क स्थापित कर सकते हैं? हम सब जानते हैं Babuji Maharaj, Lalaji Maharaj से, लॉर्ड कृष्णा से, विवेकानंद जी से और अन्य दिव्य मुक्त आत्माओं से बड़ी ही सरलता से बात किया करते थे। तो आध्यात्मिकता में ऐसा कौन सा बिंदु होता है जिसके खुलने से हम बड़ी ही सरलता से दिव्य मुक्त आत्माओं से अपना संपर्क स्थापित कर सकते हैं? संत कस्तूरी के अनुसार यह बिंदु कोई और बिंदु नहीं, सहस्त्र दल कमल है जो ठीक हमारे सिर के ऊपर होता है। बाबूजी ने सहज मार्ग के प्रकाश में, राजयोग के दिव्य दर्शन में, हृदय क्षेत्र में ए और बी पॉइंट बताया है। जब हमारे ये दोनों पॉइंट विशुद्ध हो जाते हैं तो हम बड़ी ही सरलता से ए और बी बिंदु के मध्य में दबाव डालकर इन मुक्त आत्माओं से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। जिस प्रकार से इसका नाम है सहस्त्र दल कमल, यह वह बिंदु है जहाँ से हम सारी शक्तियों को धरती पर उतार सकते हैं। इस प्रकार से जब ये बिंदु हमारा जागृत हो जाता है, हम बड़ी ही सहजता और सरलता से दिव्य मुक्त आत्माओं से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अब दूसरी बात ये आती है कि ये दिव्य मुक्त आत्माएँ कहाँ पर वास करती हैं। संत कस्तूरी के अनुसार केंद्रीय क्षेत्र के सात प्रकाश के वृत्तों से पहले एक क्षेत्र होता है जिसको कि हम ब्राइटर वर्ल्ड कहते हैं। वहीं पर ये सारी दिव्य मुक्त आत्माएँ निवास करती हैं। और जब भी हमें किसी मुक्त आत्मा से संपर्क करना होता है तो हम ए और बी पॉइंट के बीच में थोड़ा सा दबाव डालकर उन आत्माओं से संपर्क स्थापित कर लेते हैं। इसी प्रकार उन मुक्त आत्माओं को जब हमसे संपर्क स्थापित करना होता है तो वह भी सहस्त्र दल के माध्यम से ही हमसे संपर्क स्थापित कर लेते हैं। ये सारी बातें आपको विस्तार रूप में संत कस्तूरी की पुस्तक वो सबको प्यार करता है, बाबूजी की पुस्तक सहज मार्ग के प्रकाश में राजयोग का दिव्य दर्शन और अनंत की ओर में बड़ी ही सरलता से मिल जाएगी।
तो इस प्रकार आज हमने जाना कि आध्यात्मिकता में अभ्यास करते करते हम मुक्त आत्माओं से भी संपर्क स्थापित कर सकते हैं और इसके लिए आवश्यकता है केवल दृढ़ संकल्प, श्रद्धा और विश्वास केवल अपने बाबूजी पे, जो कि सूक्ष्म रूप में हमारे हृदय में उपस्थित हैं और हमारी सहायता करते हैं आध्यात्मिक यात्रा में हमारे आगे बढ़ने में। पहले वह हमें हृदय क्षेत्र पार कराते हैं, उसके बाद हमें मनस क्षेत्र पार कराते हैं, उसके उपरांत ईश्वरीय क्षेत्र पार कराते हैं। ईश्वरीय क्षेत्र में हमारे अस्तित्व को पूरी तरह विलय करके वो ईश्वर में हमें लय कर देते हैं और उसके उपरांत अपना साक्षात्कार कराते हैं। तो सहस्त्र दल कमल वह बिंदु है जिसके द्वारा कोई भी अभ्यासी आध्यात्मिक यात्रा में आगे बढ़कर बाबूजी और अन्य मुक्त आत्माओं के साथ संपर्क स्थापित कर सकता है।